नमस्ते फैमिलीज़, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। चलिए फैमिलीज़, आज बनाते हैं केक बिल्कुल सिंपल तरीके से। सबसे पहले ले लिया मैंने चीनी। एक ही चीज़ का मेज़रमेंट रखना, कोई कप या कटोरी, किसी भी चीज़ का। मैंने एक टिफ़िन लिया हुआ है बेबी बच्चे का, उसके साथ मैंने मेज़रमेंट कर लिया चीनी। और ये सारा सामान है, वन बाय वन मैं आपको बताती जाती हूँ, जैसे जैसे डालती हूँ और वैसे वैसे मैं आपको बताती जाऊँगी। चीनी मैंने पीस के रख ली है और ये बर्तन ले लिया है, इसमें सारी चीज़ें मिक्स करूँगी। सबसे पहले मैंने कटोरी में पानी लिया है, उसमें आधा चम्मच आपको कॉफ़ी पाउडर डाल के घोल के रख लेना है। उसके बाद जिससे मेज़रमेंट से आपने चीनी ली है उससे आपको ऑयल लेना है, कोई सा भी रिफाइंड ऑयल ले सकते हो आप। और इसके अंदर अभी चीनी डालनी है, जो हमने चीनी को पीस के रखा हुआ था, चीनी डालेंगे और अभी इसको मिक्स करेंगे। सारी चीज़ों को इसी में ही मिक्स करूँगी मैं। अभी इसमें मैं डालूँगी कॉफ़ी, जो मैंने घोल के रखा हुआ था उसका पानी अभी मैं इसमें डाल दूँगी। बहुत ज़्यादा कॉफ़ी मत डालना। अभी नेक्स्ट है मैदे की बारी। मैदा मैं डालूँगी डेढ़ कप के करीब। ये जो मैंने टिफ़िन ले रखा है कटोरी जैसा, इसको एक पूरा भरूँगी और एक हाफ। ये है कोको पाउडर, या आप एसेंस डाल सकते हो या आप कोको पाउडर डाल सकते हो, एक ही चीज़ डालना। ये देखो, इसको मैंने डाला है दो चम्मच। दो चम्मच से ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है। ये है बेकिंग पाउडर एक चम्मच डाला है और बेकिंग सोडा भी मैं डालूँगी, दोनों डालना है, बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर दोनों डलेंगे। ये सोडा डालूँगी मैं हाफ चम्मच। अभी चलिए सबको मिक्स करते हैं अच्छे से। और इसको मिक्स करने के लिए मैं इसमें दूध भी डालूँगी ताकि इसकी अच्छा सा एक जो पेस्ट है वो बन जाए। चलिए इसको पहले अच्छे से मिक्स करती हूँ। मैं बड़े बर्तन में इसको ट्रांसफ़र कर लिया है। थोड़ा थोड़ा दूध डाल के अभी मैं इसको मिक्स करती जा रही हूँ। चलिए दिखाती हूँ आपको अच्छे से मिक्स करके। ये देखो, ऐसा बनना चाहिए आपका मिक्स होके। जब आप मिक्स कर लोगे, लास्ट में आपको इसमें विनेगर डालना है एक चम्मच, बस इससे ज़्यादा नहीं डालना। फिर आपको इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और फिर जिस बर्तन में आपको बनाना है उसमें अच्छे से घी लगा के उसमें इसको ट्रांसफ़र कर देना। और प्रेशर कुकर में मैं बना रही हूँ और उसकी सीटी मैं निकाल लूँगी। चाहे तो जो एल्युमिनियम का होता है वो ले लेना, मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने एल्युमिनियम और फॉल रख लिया, फॉल पेपर नीचे आप बटर पेपर रख लेना। और मैंने प्री हीट होने के लिए इधर प्रेशर कुकर रखा हुआ था, इसके अंदर मैंने ढक्कन रख दिया है।
और पहले एक मिनट तक तेज़ रखना है गैस का फ्लेम। एक मिनट के बाद आपको मीडियम फ्लेम पे कर देना है और इसको थर्टी या थर्टी फाइव मिनट तक पकाना है। उसके बाद मैं टूथपिक के साथ चेक कर रही हूँ। अगर टूथपिक क्लीन निकल आए तो समझो बन गया। अभी मैंने विप्ड क्रीम ली थी, इसको मैंने अच्छे से देखो फॉर्म सी बन गई है। मैंने मिक्सी में ही पीस लिया था इसको, जैसे ग्राइंड करते हैं ना कोई चीज़ वैसे कर ली थी और बन गई। और ऐसे मैंने फिर इसकी लेयर बनाई। लास्ट लुक मैंने इसकी लेना भूल गई, इसलिए मैं पिक्चर ऐड कर ली हूँ। कैसा लगा? मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।